Om Sri Venkateshwaraya Namah. आज के वीडियो में हम टीटीडी की तरफ से नवंबर 8 को Chandra grahan की वजह से दर्शन टाइमिंग में जो भारी बदलाव आया है उसके बारे में जानेंगे और कुछ टीटीडी के अपडेट्स जो भक्तों को जानने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है उसके बारे में जानेंगे। नवंबर 8 को Chandra grahan की वजह से मंदिर का कपाट सुबह 8:40 से रात 7:20 तक बंद रहेगा। टीटीडी के द्वारा जारी किए न्यूज के अनुसार उस दिन यानी नवंबर 8 को एसएसडी टोकन्स यानी स्लॉटेड सर्वदर्शन टिकट्स जो ऑफलाइन दिए जा रहे हैं, साथ ही अर्जित सेवा जैसे कल्याणोत्सवम, उंजल सेवा, ब्रह्म महोत्सवम और सहस्त्र दीपालंकार सेवा, वीआईपी ब्रेक दर्शन और स्पेशल दर्शन सभी को नवंबर 8 के दिन स्थगित यानी कैंसिल कर दिया गया है। नवंबर 8 को मंदिर के कपाट 7:20 यानी रात के 7:20 को मंदिर के शुद्धि के बाद खोला जाएगा और भक्तों को तभी धर्म दर्शन यानी बिना कोई टाइम स्लॉट के सीधे वैकुंठम क्यू कॉम्प्लेक्स 2 से दर्शन के लिए अनुमति मिल जाएगी। इस दर्शन क्यू में कितना टाइम लग सकता है ये उस दिन के भक्तों के रश के ऊपर निर्भर करता है। तो जो भक्त तिरुमला के लिए 8 नवंबर को जा रहे हैं, सिर्फ रात 7:20 के बाद ही मंदिर में भगवान के दर्शन कर सकते हैं और वो भी नॉर्मल लाइन यानी धर्म दर्शन के क्यू में लगकर। इसके साथ ही टीटीडी ने ये भी बताया है कि Chandra grahan के कारण अन्न प्रसादम जो ट्रस्ट के तरफ से फ्री में भक्तों को भोजन दिया जाता है उसे भी रात 8:30 बजे से ही स्टार्ट किया जाएगा। तो भक्त उसी हिसाब से अपनी यात्रा नवंबर 8 को प्लान करें। कोई भी ऑफलाइन टिकट्स नवंबर 8 को उपलब्ध नहीं होंगे। सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल दर्शन यानी कि धर्म दर्शन से ही आप भगवान के दर्शन कर सकते हैं और वो भी रात को 7:20 के बाद। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें ताकि हमारे जैसे बहुत सारे भक्त जो तिरुमला दर्शन के लिए जा रहे हैं उनके लिए ये information पहुंच पाए। जिन भक्तों को ऑफलाइन एकोमोडेशन के बारे में कंफ्यूजन है तो इस चैनल में हमने फ्री Locker और accomodation फैसिलिटी जो तिरुमला यानी पहाड़ों के ऊपर मंदिर के परिसर में मिल जाता है उसके बारे में पूरी जानकारी दी है। आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही बच्चों के लिए, फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए और सीनियर सिटीजन्स के लिए कौन-कौन से documents और कहां से क्यू लगा जाता है और किस तरह की Facilities मिलती हैं उसके बारे में भी मैंने पूरी तरह से एक इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाई है। दोनों के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, एक बार आप जरूर चेक करें। इससे कई हद तक बहुत सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।